अरे यार दोस्तों, आप लोग को पता है अभी मैं बाहर घूमने निकला था, लेकिन पता नहीं कहाँ से ये वैनम का बच्चा आ गया है। और आप लोग देख रहे हैं ना, ये मेरे पीछे आ रहा है। ए बच्चे, तुम जाओ अपने घर, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। अरे यार ये तो बात समझने की कोशिश भी नहीं कर रहा है। ये आ रहा है लेकिन थोड़ा डरा हुआ भी लग रहा है। आखिरकार इसको कौन डरा रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा।
ए बच्चे, उस वैनम के साथ क्या कर रहे हो? वो मेरा है, मैं उसे ले जाऊँ और उसके बाद वो ताकत मेरी होगी।
अरे यार ये कितना खतरनाक मॉन्स्टर है। अरे आपका नाम क्या है?
मैं हूँ मॉन्स्टर बैटमैन।
अच्छा वो सब तो ठीक है यार, लेकिन आप ये वैनम का बच्चा क्यों चाहते हैं?
ए बच्चे, ये काम तुम्हारा नहीं है, तुम्हारी भलाई इसी में कि यहाँ से चले जाओ।
अरे मैं नहीं जाऊँगा। दोस्तों अगर आप इस वैनम के बच्चे को बचाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए मेरे तीन गिनते ही, और हाँ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। वन टू और थ्री।
<laughs> कौन आएगा तुम्हें बचाने? और दोस्तों तभी हम लोग देखते हैं यहाँ पे एंट्री हो जाती है हल्क बैटमैन की। ये सब क्या हो रहा है मेरे इलाके में? आखिरकार वो मॉन्स्टर बैटमैन आ ही गया ना। काफ़ी टाइम से मैं इसका पता लगाने की कोशिश कर रहा था। ओह तो तुम मिल गए, चलो अब इन बच्चों को जाने दो। हे हल्क बैटमैन, तुम ये बात तो जानते हो ना कि मैं तुमसे ज़्यादा ताकतवर हूँ, तुम मेरे रास्ते में क्यों आ रहे हो? अच्छा अगर बात ताकत की है तो मुझे बताना पड़ेगा कि यहाँ पे कौन कितना ताकतवर है। बच्चे तुम लोग ज़रा पीछे हट जाओ।
अच्छा ठीक है यार हल्क भैया, आप क्या करने जा रहे हैं?
अरे तुम बस देखो, ये लो।
अरे गजब यार हल्क भैया, आपने तो कमाल कर दिया। ये आपने कैसे किया, मुझे भी सिखाइए।
एक मिनट रुको बच्चे, पहले मैं इसे सबक सिखा दूँ, उसके बाद मैं तुम लोग को देखता हूँ। ओके, आज के बाद तुम यहाँ पे मत दिखाई देना। हल्क, मैं इससे बदला लेकर रहूँगा।
ओके
यार ये काम तो हो गया, अब जाके देखता हूँ वो दोनों बच्चे ठीक है कि नहीं।
अरे गजब यार हल्क भैया, उस दिन तो आपने कमाल कर दिया, लेकिन ये बताइए ये दोनों कौन है?
अरे बेटा ये मेरे भाई है, एक का नाम है ब्लैक एंड वाइट बैटमैन और दूसरा है रेनबो बैटमैन।
अरे गजब, ये लोग तो काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, लेकिन यार मुझे भी आप जैसा बनना है।
उसके लिए तो बेटा काफ़ी टाइम लगेगा।
कोई बात नहीं, अभी के लिए मुझे घूमने का मन है, एक व्हीकल दे दीजिए ना।
लो बेटा।
अरे गजब यार, जरा दोस्तों देखिए हल्क भैया तो मैजिक भी जानते हैं। चलो ठीक है, अब हम लोग मिलके यहाँ पे gta 5 में सबको बताएंगे जो भी गलत काम करेगा। अरे वो देखो, वो अंकल तो एक बोट लेके जा रहे हैं। ए अंकल रुको यार, देखो मैं तुम्हें अपनी व्हीकल दिखाऊंगा, ये देखो।
ए बेटा रास्ते से हट जाओ।
अरे कहाँ अंकल, अभी तो मैं आया हूँ, जरा आप अपनी बोट दिखाइए, बदले में मैं आपको अपनी व्हीकल दिखाऊंगा।
ओके, अगला दिन आता है या फिर कहे काफ़ी दिन बीत जाते हैं और वो बच्चा बड़ा हो जाता है। हे डांटे कहाँ रह गए यार?
अरे यहीं पे हूँ मैं बैटमैन भैया, बताइए। अरे ये देखो मेरी नई व्हीकल, तुम्हें कैसी लग रही है? अरे ये तो काफ़ी कमाल की है, लेकिन एक आप बात बताएंगे, आपने मुझे यहाँ पे क्यों बुलाया? अरे डॉन्टे बेटा, ये देखो मैंने तुम्हारे लिए दो आर्मर डिज़ाइन किए हैं। पहले आर्मर का नाम है बैटमैन निंजा और दूसरे आर्मर का नाम है बैटमैन बियॉन्ड। अब तुम इसको अच्छे से देख लो और बताओ तुम्हें कौन सा पसंद आ रहा है। अरे आप कोई भी दे दीजिए। अरे नहीं डांटे बेटा, तुम्हें पता है ये बैटमैन निंजा आर्मर तुम किसी के अंदर भी जा सकते हो। मतलब आपका क्या है? अरे मेरा कहना है ये कि तुम किसी के दिमाग के अंदर भी जा सकते हो। ओ तब मैं समझा। चलिए ठीक है, मैं बैटमैन निंजा आर्मर रखूँगा, ये मेरे काफ़ी काम आने वाला है। हाँ डांटे बेटा, चलो ठीक है। hulk भैया कहाँ हैं? अरे वो तो कहीं और गए हैं। ओके यार, मैं उन्हें अपनी बाद में व्हीकल दिखा दूंगा।
ओहो यार, इतने समय बाद महाराज ने मुझे बुलाया है, ज़रूर कुछ काम होगा। ऐसे तो कभी नहीं बुलाते, पार्टी भी अकेले कर लेते हैं। ओके महाराज, कैसे हैं?
देखिए मैं आ गया। ए कौन है जो मेरे सामने ऐसे व्हीकल घुमा रहा है?
अरे महाराज, लगता है आपने मेरी आवाज़ नहीं पहचानी। मुझे तो लगता है अपना चेहरा दिखाना पड़ेगा। ठीक है, जैसी आपकी मर्जी।
अरे गजब, ये तो अपना जोकर है। वाह, तुमने व्हीकल तो काफ़ी अच्छी ली है।
अरे महाराज, सब आपकी वजह से हुआ है। अच्छा एक बात बताइए, आपने मुझे यहाँ पे क्यों बुलाया?
अरे जोकर, पता है जब से hulk बैटमैन और उसके भाई यहाँ पे आए हैं तब से मेरा राज gta 5 में ख़त्म हो गया है।
महाराज मैं आपकी बात समझ गया हूँ, क्यों ना हम लोग hulk के दिमाग को कंट्रोल कर ले, उसके बाद आप उसके दिमाग के अंदर चले जाइए और आप वहीं से gta 5 में राज कर पाएंगे और उनके भाइयों को भी आप सबक सिखा पाएंगे।
हाँ ये काफ़ी अच्छा आइडिया है।
तो ठीक है महाराज, मैं आपका काम करके आता हूँ।
ओके जाओ जोकर, जल्दी आना।
चलो ठीक है, पहले मुझे पता लगाना पड़ेगा ये BATMAN HULK आखिर कर क्या रहा है। लगता है किसी का इंतज़ार कर रहा है।
अरे यार ये डॉन्टे अभी तक क्यों नहीं आया? उसे तो आ जाना चाहिए था।
ओके मेरा गैजेट भी तैयार है। इस गैजेट के लगते ही ये BATMAN HULK का दिमाग का कंट्रोल गायब हो जाएगा और इसके दिमाग पे मेरा और महाराज का कंट्रोल होगा। हेलो BATMAN HULK, तुम मुझे जानते नहीं हो क्या? मैं हूँ जोकर।
अरे ये तुम क्या कर रहे हो? हटो यहाँ से, मैं अपने बेटे डांटे का इंतज़ार कर रहा हूँ।
अरे इतनी जल्दी मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा, तुमने मेरे महाराज को बहुत परेशान किया है।
ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हारे महाराज कौन है? जल्दी उनका नाम बताओ।
अरे लगता है इनको कुछ नहीं पता यार, चलिए मैं बताता हूँ, उनका नाम है मॉन्स्टर बैटमैन।
ओ तो तुम मॉन्स्टर बैटमैन के लिए काम करते हो, लेकिन तुम चाहे जो भी कर लो, तुम मेरे दिमाग पे कभी कंट्रोल नहीं कर पाओगे।
हाँ वो तो दिखाई दे रहा है कैसे आप इधर उधर कर रहे हैं। बस एक मिनट की बात और है, उसके बाद आपका दिमाग मेरे पास आ जाएगा। <laughs>
चलो लगता है बात बन रही है। ओके अब बताइए hulk भैया, आपको कैसा लग रहा है? बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। एक काम कीजिए, वहाँ पे दो लोग बैठे हैं, उनको सबक सिखा के आइए। बस इतनी सी बात है, तो चलिए अभी मैं जाता हूँ और आपके लिए उनको बहुत अच्छे सबक सिखा के आता हूँ। ओके कहाँ पे हैं? अरे उधर जाके देखिए। अरे आप कैसे चल रहे हैं? ये मेरा नया तरीका है चलने का। ओके मेरे जोकर महाराज ने कहा है तुम दोनों को सबक सिखाने को, ये लो। अरे गजब, आखिरकार hulk BATMAN का दिमाग मेरे कंट्रोल में आ गया है। महाराज ये बात सुन के बहुत खुश हो जाएंगे। अरे ठीक है, आज के लिए इतना काफ़ी है, बहुत हुआ। hulk को बहुत गुस्सा आ रहा है, hulk समझ नहीं पा रहा है कि उसके दिमाग के साथ क्या हुआ है। ये सब जोकर की वजह से हुआ है। अरे नहीं, अब तुम मेरे कंट्रोल में हो, अब जाओ अपने दोनों भाइयों को भी सबक सिखाओ।
जैसा आपका है। वो देखो, वो दोनों लगता है मेरा इंतज़ार कर रहे हैं, अभी जाके बताता हूँ।
अरे वो देखो अपने भैया आ गए। भैया देखिए, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ।
हाँ ज़रूर बेटा,
लेकिन पहले मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा, तैयार हो जाओ। अरे भैया लेकिन आप ये क्या कर रहे हैं? अभी बताता हूँ। चलो अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि मैं कौन हूँ। मैं हूँ hulk BATMAN. अरे भैया वो तो हम लोग जानते हैं, लेकिन आप हम लोग के साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? हम लोग तो आपके भाई हैं। भैया ये आपने उसके साथ क्या किया? ये लो तुम भी। हा हा हा, बहुत मज़ा आ गया। लेकिन यार मैं अपने भाई को ऐसे क्यों किया, मुझे समझ में नहीं आ रहा। अरे यार मेरा दिमाग तो बहुत अजीब तरीके से घूम रहा है, मुझे कौन बचाएगा? लगता है वो जोकर ने अपना काम कर दिया है, मेरा दिमाग उस जोकर के कंट्रोल में आ गया है। अब मैं क्या करूं? डांटे बेटा बचाओ मुझे, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और वही दोस्तों अगले दिन हम लोग देखते हैं, अरे यार ये hulk भैया की ऐसी हालत किसने की? अरे पता नहीं डांटे, अभी रेनबो BATMAN तो कहीं और है यार, उसको तो काफ़ी लग गई है, मैं तो किसी तरह बच गया हूँ, हम लोग को कुछ करना पड़ेगा। हाँ मुझे भी समझ में आ गया कि क्या हुआ है, हम लोग को इनके दिमाग के अंदर जाना पड़ेगा। आपके पास एक पोर्टल होगा ना? हाँ वो तो है, लेकिन एक बार हम लोग इनके दिमाग के अंदर चले गए तो इनका ठीक करने के बाद ही बाहर आ पाएंगे, नहीं तो हमेशा के लिए वहीं पर रह जाएंगे। हाँ मुझे पता है, तो चलिए हम लोग पोर्टल को ऑन करते हैं। ओके डांटे तैयार हो जाओ। चलो ठीक है, अब आप भी इसके पोर्टल के अंदर जाइए और हम लोग जा रहे हैं इसके दिमाग के अंदर।
अरे डांटे बेटा संभल के जाना,
कुछ अजीब सा लग रहा है। ओके hulk भैया। अरे यार ये हम लोग कहाँ पे आ गए? लगता है ये उन्हीं का दिमाग है। हे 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 हे, तुम लोग का hulk के दिमाग में स्वागत है। आखिरकार तुम लोग इसके अंदर आ ही गए, लेकिन अब यहाँ से बच के नहीं जा पाओगे क्योंकि इस दिमाग के अंदर मेरा राज है। हे हे हे। ए ये तो वही जोकर है, इसे तो मैं अभी सबक सिखाता हूँ। ये लो। अरे मुझे करने से कुछ नहीं होगा, मेरे महाराज को हरा के दिखाओ, वो बस आते होंगे। कौन है वो? जल्दी उसका नाम बताओ। अरे वो यहाँ पे मेरी बात कर रहा है। कैसे हो ब्लैक एंड वाइट बैटमैन? मुझे लगा hulk ने रेनबो बैटमैन के साथ तुम्हें भी सबक सिखा दिया होगा, लेकिन तुम्हारी हालत तो काफ़ी अच्छी दिख रही है। कोई बात नहीं, जो काम hulk नहीं कर पाया वो मैं कर देता हूँ, तैयार हो जाओ। अरे ये क्या, अब मैं तुम दोनों को यहीं पे सबक सिखाऊंगा, उसके बाद तुम लोग hulk भैया के दिमाग से कभी बाहर नहीं निकल पाओगे और यहाँ पे मैं gta 5 में हमेशा के लिए राज करूँगा। अब बताओ डांटे बेटा, तुम क्या करोगे? अरे यार ये तो वही मॉन्स्टर है, अब मुझे समझ में आ गया है मुझे क्या करना चाहिए। तो बताओ तुम्हारे पास ऐसा कौन सा गैजेट है? अरे मॉन्स्टर बैटमैन, मुझे पता है तुम जैसे आदमी को कौन हरा सकता है, वो है बैटमैन निंजा, और अब मैं वही बनने जा रहा हूँ। हा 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 हा, अच्छा मजाक कर लेते हो, दिमाग के अंदर तुम कैसे ये सब ला सकते हो? तुम्हें शायद पता नहीं, मेरे पास एक बैग भी है और उसके अंदर ही वो आर्मर है। अब देखो मैं वो आर्मर कैसे पहनता हूँ और तुमको कैसे बताता हूँ। ये लो। अरे ये कैसे हो सकता? मैं तुम्हें एक आखिरी मौका दे रहा हूँ, hulk भैया के दिमाग से चले जाओ, वरना मैं तुम्हें बताऊंगा। अच्छा तो ये लो। अरे ये क्या, मुझे तो बहुत तेज़ लग गई, मुझे समझ में नहीं आ रहा ये बैटमैन निंजा आर्मर डांटे के पास कब। अरे बेटा तुमने तो कमाल कर दिया, मेरा दिमाग ठीक हो गया है। अरे वाह hulk भैया, रुकिए अभी हम लोग।